अब कि और यह हम जा रहे हैं दुबाई आपको मिच्ट आप दुबाई में दिखाते हैं बीच में कुछ नि दिखाएगी लेखे बीच में कोई वीडियो नहीं आएगी सिर्फ दुबाई वीडियो आएगी ये है नमबर दो टर्मिनर और हमें जाना है टर्मिनल नंबर सैवन पर यह हमारी टीम और यहां टिकेट और वेक्सिनेशन सर्टिफिकेट की चेकिंग की जाएगी और उसकी चेकिंग के बाद ही एरपोर्ट में इंटरी मिलती है तो हम आ चुके हैं एरपोर्ट के अंदर हमें जाना है वी चेकिंग पर यहां से आप करंसी चेंज करवा सकता हो और यह हम पहुँच चुके हैं अपने चेकिंग पर दोस्तों हर एक कंट्री का अलग़ग चेकिंग होता है यहां हमारे लगिज का वेट किया जाएगा और साथ ही हमें बॉर्डिंग पास मिलेगा और फिर हम नेक्स स्टेप के लिए जाएंगे दोस्तो यह सेकिंड स्टेप है फर्स्ट स्टेप में हमारे टिकिट की चेकिंग और कोविड वेक्सिनेशन सर्टिफिकेट की चेकिंग हुई थी और नेक्स स्टेप में यह हमारे लगिज की वेट चेकिंग हो रही है यह ज़स क्लास और यह है कोनवी क्लास जिसमें हमारी है कोनवी क्लास तो हम लाइन में लगे हुए हैं और यहां से हमें बोर्डिंग पास मिला हमें गेट नम्बर 10 पर जाना है दोस्ते यह वो समान है जो हम प्लेन के अंदर नहीं ले जा सकते जो स्क्यूर्टी चेकिंग के दुरान हमसे ले लिया जाता है और अब हम जा रहे हैं M.S.C. के लिए जहां M.S.C. हमारे पासपोर्ट और बोर्डिंग पास की चेकिंग करेगी और हमारे पासपोर्ट पर स्टेंप लगाएगी और नेक्स टेप है स्क्यूर्टी चेकिंग का स्क्यूर्टी चेकिंग के बाद हमारा लाज टेप रह जाता है जहां हमें अपनी फलाइट का इंतर्यार करना होता है दोस्तों यह है दिली अर्पोर्ट का ड्यूटी फ्री यह आपको हर एरपोर्ट पर मिल जाते है यहां आपको सामान टेक्स फ्री मिलता है जो थोड़ा सस्ता पड़ जाता है यहां से आप कुछ भी खरीज सकते हैं लाइक वाइन और अनिधिंग यह वांट तो बाई आई बाई 304 नमबर डाइल करते हैं रुजा आकर 1 जाया हुआ इस सब्सक्राइब करें निया है और यह हम पहुँच चुके हैं अपने गेट नमबर टैन पर जहां हमें अपनी फ्लाइट का इंतजार करना होगा और यह हम वेटिंग एरियम बैठे हुए हैं बहुत वेट कर लिया यार वहीत और हम चल दी है अपनी फ्लाइट के लिए और आप देख सकते हैं यह हमारा प्लेट यह हमारी सीपनी एक है यह विजनेस कलास है और आगया एकोन होगा प्रेन की तरह वीड़ हो रही हां बहुत से आप डी है डी मेरी दो काहन लिख रहा है आजी कपीठ क pista लगार तो ही प्रेज़ सुस्झा है क्पाव का आजी अपिट कैसा लग रहा आपको प्लेन वाली फिनिंग आ रही है और ये है इस्ट्रक्शन चार्ड जो आपको पढ़ना जरूरी है और ये है प्लेन का बाथरूम और ये बैक्डाउंड में जो आवाज आ रही है ये प्लेन की आवाज है और हमारी टीम सो चुकी है तो आपको मिलते हैं अगली वीडियो में थैंक्स को वाचिन इस वीडियो